स्टुडेंट्स हम लोग बी ए पार्ट सेकेंड का सेकेंड पेपर भारतिय समाज मुद्दे एवं समस्यां पढ़ रहे हैं और आज हम एक नए टॉपिक पर चर्चा करेंगे टॉपिक का नाम है एड्स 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 एक खतरनाक बिमारी है यहे एक छुपी महामारी है जिसका पता पिछले कुछ वर्षों से ही लगा है और जिसका अभी तक पूरी तरे इलाज नहीं धूनडा जा सका है एड्स का पहला प्रकरण 1959 में अमेरिका में एक पुरुष में मिला 1960 में पश्चमी आदी समाजों में जैसे अमेरिका, फ्रांस, बेल्जियम, एवं जांबिया में इस रोग के संकेत पाए गए आज पूरे विश्व में इस बिमारी की चर्चा हो रही है और वैज्ञानिक इस बिमारी के बारे में फैली भ्रहन्तियों, कारणों, निदान एवं उपचार को ढूनने में लगे हुए हैं आज स्तिती यह है कि इस रोग से घ्रसित व्यक्ति अधिक समय तक जीवित नहीं रह सकता है यह एक संक्रामक रोग है, स्वभागेवेश हमारे प्रदेश राजिस्थान में अभी तक इसका जादा प्रकोब देखने को नहीं मिला है लेकिन विश्व के आंकड़े बताते हैं कि आने वाले समय में जन स्वास्त के लिए यह एक बहुत बड़ी समस्या होगी इस रोग ने अनेक देशों की आर्थिक एवं समाजिक सनरचना को प्रभावित किया है इस रोग के कारणों वह बच्चाव के बारे में जानना प्रतेक व्यक्ति का करताव बनता है साथ ही हम इसके बारे में फैली भ्रहांतियों को भी जाने जो अनाविशक भै का कारण है AIDS क्या है? What is AIDS? AIDS की पून व्याख्या इस प्रकार है एक इसके लिए है acquired इसका मतलब है उपारजित I immuno मतलब प्रती रक्षक यह मैं AIDS की स्पेलिंग में बता रही हूँ कि क्या जो लेटर है कौन सा जो है वो किसके लिए लेटर किसके लिए स्टैंड करता है जैसे ए शब्द है वो acquired जिसका अर्थ है उपारजित I immuno के लिए जिसका मतलब है प्रती रक्षक D deficiency के लिए जिसका मतलब है अभाव और S syndrome शब्द के लिए जिसका मतलब है सन्रक्षन इस प्रकार से इस बिमारी का पूरा नाम Acquired Immuno Deficiency Syndrome यह है रोग एक विशानू यानि की वाइरिस से होता है जिसका नाम है Human Immuno Deficiency Virus जिसे संग्षिप में HIV कहते है Acquired का तातपर है प्राप्त की गई इस स्थे स्पष्ट है कि AIDS की बिमारी दूसरे रोगियों से प्राप्त की गई बिमारी है ना कि यकायक होने वाली यह बिमारी HIV नामक विशानूं के प्रकोप से फैलती है पूर्व में अलग-अलग जगे लोगों ने इस विशानूं या इस वाइरस को अलग-अलग नाम दिया किन्तू 1989 में AIDS का कारक एक ही विशानूं को माना गया और वे था HIV HIV विशानूं तरल पदार्थ जिसमें थोड़ा सा भी म्यूकस होता है के माध्यम से प्रवाहित होते हैं इस प्रवा के प्रमुक माध्यम, वीरे, रक्त और लार है जब किसी माध्यम से HIV विशानूं हमारे शरीर में पहुच जाते हैं तो ये हमारे शरीर में रोगों से लड़ने वाली टी कोशिकाओं, टी सेल्स, अर्थात असंक्राम में तंत्र यानि की इम्यून सिस्टम एवं मस्तिश्क की कोशिकाओं को धीरे-धीरे प्रभावित करते हैं और उन्हें नश्ट करते रहते हैं संक्रमन के लगबग 12 सप्ता बाद ही रक्त की जाँच से यह ग्यात होता है कि यह विशाणू शरीर में प्रवेश्ट कर चुका है जिस व्यक्ति के शरीर में एड्ज रोग के विशाणू होते हैं उसे HIV पॉजिटिव कहते हैं ऐसे व्यक्ति के शरीर की प्रती रक्षात्मक ख्यमता समाप्त हो जाती है कुछ वर्षों बाद यानि कि 6-10 वर्ष में कुछ वर्षों बाद स्तिती यह हो जाती है कि शरीर आम रोगों के किशाण के टाणूं से अपना बच्चाव नहीं कर पाता और तरह तरह के संक्रमन या एड्स कहते हैं HIV पॉजिटिव व्यक्ति 6-10 वर्ष तक सामाने जीवन व्यतीत कर सकता है किन्तु वह दूसरों को बिमारी फैलाने में सक्षम होता है इस रोग को हम इस प्रकार से भी समा सकते हैं जिस प्रकार से किसी देश का सैन्य बल समाप्त होने पर वह देश कमजोर हो शरीर की प्रती रक्षात्मक्षमता नश्ट कर दी जाने पर प्रते एक छोटी मोटी बिमारी के विशानू एवं किटानू शरीर में प्रवेश कर उस पर अपना आधिपत्य जमाने लगते हैं और व्यक्ति एक साथ काई रोगों से ग्रसित हो जाता है अंत्यत्य उसकी मृ एड्स से मृत्यू अत्यांत पीडादाइक होती है एड्स का अभी तक कोई उप्चार एवं बचाव का टीका नहीं है अब हम चर्चा करेंगे एड्स की उत्पत्ति के सिद्धान्त के बारे में Theories of the Origin of AIDS रैनी सेबेटियर ने अपनी पुस्तक Blaming Others, Prejudice, Race and Worldwide AIDS में HIV विशानू जो की एड्स का कारण है कि उत्पत्ति के बारे में तीन सिद्धान्तों का उले किया है और वे हैं सबसे पहला सिद्धान्त है पुरातन रोग का सिद्धान्त सेबीटियर का मत है कि AIDS एक पुराना रोग है जिसके बारे में लोगों को पहले से ग्यात नहीं था वर्तमान में विज्ञान ने इसे खोज निकाला है दूसरा सिद्धान्त है प्राकृतिक वाइरस का सिद्धान्त एक माननेता यह है कि AIDS मानव के अलावा अन्य नसल जैसे बंदर, लंगूर, चिंपैंजी, और एंगोटान आदी में पाई जाने वाली प्राकृतिक वाइरस बिमारी से पैदा हुआ है और तीसरा सिद्धान्त है प्रयोक्षाला सिद्धान्त एक मत यह है कि AIDS प्रयोक्षाला में जान बूच कर अत्वा किसी विशेश उद्देश हेतू यह आकस्मिक रूप से पैदा हुई बिमारी है यहां यह है बताना अविशक है कि अभी तक AIDS एक लाइलाज रोग माना जाता है और व्यज्ञानिक इसके उपचार हेतू टीका एवं दवाईयों की खोज में निरंतर प्रैतनशील है एड्स के विशाणू कहां रहते हैं? एड्स के विशाणू के रहने के प्रमुक स्थान हैं पहला है रोगी के वेरे में, दूसरा है रोगी के रक्त में, तीसरा रोगी द्वारा प्रविक्त की गई सिरंज सुयों में और च प्रत्यांग में अब हम चर्चा करेंगे AIDS रोग के लक्षण के बारे में Symptoms of AIDS किसी व्यक्ति को AIDS रोग है इसका पता छोटे बड़े लक्षणों से लगता है रोग के छोटे लक्षण है पहला एक माँ से अधिक समय तक खासी का बना रहना तूसरा शरीर में खुजली होना तीसरा पूरे शरीर पर घाव हो जाना चौथा शारे शरीर पर फुंसियां हो जाना पांचवां मू और गले में खराश रहना और छटा दो या तीन महिने से जादा एक या दो जगे गरंतियों में सूजन बनी रहना और रोग के बड़े लक्षण है पहला शरीर के वजन का 10% से अधिक घट जाना यानि की कमजोर हो जाना वजन घटना दूसरा पॉंट है एक महिने से अधिक दिन तक बुखार बने रहना तीसरा पॉंट है एक महिने से अधिक दिन तक दस्त बने रहना और चौथा पॉइंट है भारी थकान का निरंतर बने रहना तो बच्चों आज की क्लास में बस इतने ही आज जो मैंने पढ़ाया है आप उसका अच्छे से अध्यन कीजेगा धन्यवाद